अगर आप अपनी marriage manifest कर रहे हो और age आपकी निकलती जा रही है और इस बात का अगर आपको डर है कि कहीं आप अकेले ना रह जाओ, rishte nahi aate hain या अगर आते हैं तो वहाँ पे आपकी बात नहीं बनती है, तो अगर ऐसी किसी भी सिचुएशन में आप हो तो आज की ये video आपके लिए है। इस video में मैं आपको इजीली एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे आप इस जगह से निकल सकते हो और इसके लिए कुछ पावरफुल Affirmations भी मैं आपको दूंगा जिसके यूज से आप अपनी marriage को manifest कर सकते हो, चाहे आपकी कोई भी age हो। कहते हैं कि जोड़ियां ऊपर वाला बनाता है, एक तरीके से सच भी है, लेकिन कौन सी जोड़ी हमारी लाइफ में रहनी चाहिए इसकी चॉइस हमारे पास हमेशा होती है। तो अगर इसीलिए कभी भी आपने डिले किया हो अपनी marriage में, चाहे किसी भी रीजन को लेकर के कि पास्ट में कोई अच्छा रिश्ता आया था, आपने अपनी तरफ से मना कर दिया और अब उससे बेहतर कोई नहीं मिल रहा, या फिर जो करंट रियलिटी में आपके है यानी जो रिश्ता आया हुआ है और वो रिश्ता आपको पसंद नहीं है, लेकिन हाँ इसीलिए बोलना पड़ रहा है कि अगर ये भी निकल गया और आगे कोई नहीं आया तो, तो सबसे पहले आपको इसी वाली जगह में से निकलना होगा। यही सबसे बड़ी रेजिस्टेंस होती है जो आपकी लाइफ में आपकी marriage को manifest होने नहीं देती। इस जगह पर आप कह सकते हो हमारा माइंड फ्लॉड प्रीमाइसेस को रख लेता है, यानी ऐसी चीजें, ऐसे बिलीफ्स जो सच नहीं है और हमारी डिजायर के अगेंस्ट है, जिससे हम अपनी लाइफ में बुरी चीजों को manifest करते हैं या कुछ manifest नहीं करते हैं। ऐसी चीजों को हम कह देते हैं फ्लॉड प्रीमाइस। तो ये भी एक फ्लॉड प्रीमाइस है कि आपकी ये गलती है कि आपने पास्ट में कोई अच्छा रिश्ता छोड़ दिया, अब वो रिश्ता आपको मिल नहीं रहा, उससे अच्छा मिल नहीं रहा, इसलिए जो मिल रहा है उसी से काम चलाओ, अदरवाइज ये भी नहीं मिलेगा। तो इस वाले ट्रैप में कभी मत फंसिएगा। marriage का होना इंपॉर्टेंट है, इसीलिए अपनी चॉइस को रखते हुए manifest कीजिए, क्योंकि अगर आप अनचॉइस वाली यानी जो आपकी चॉइस में नहीं है उन चीजों को अगर आप अपनी लाइफ में manifest कर लेते हो, यानी आप हाँ बोल देते हो अगर उस चीज को जो कि इस जगह पे एक पर्सन है जिसके साथ आप पूरी लाइफ स्पेंड करने वाले हो, तो उस जगह पर होगा ये क्योंकि वो पर्सन आपको ऑलरेडी नहीं पसंद है, तो आप हमेशा एक बॉन्डेज तरह से अपनी लाइफ को निकालोगे। आप जिस फैमिली में जाओगे भले वो पर्सन ऑलरेडी अच्छा हो या उसकी फैमिली अच्छी हो, लेकिन ना तो वो पर्सन ना तो उसकी फैमिली कभी आपके लिए कंपेटेबल होगी, क्योंकि रिलेशनशिप की जो स्टार्टिंग ही थी वो स्टार्टिंग ही आपकी नापसंद से थी, और नापसंद कोई चीज को अगर आप करते हो तो वो रेजिस्टेंस है, और नापसंद को जबरदस्ती पसंद करना अलाइनमेंट नहीं है, ये भी रेजिस्टेंस ही है। अनलेस आपको जेन्युइनली लगता हो कि सामने वाले में या उस फैमिली में या उस पर्सन में कोई खासियत है, तो अगर आप पॉजिटिव एस्पेक्ट्स के साथ चलते हो तो आप उस रिश्ते को हाँ कर सकते हो, तब वो रिलेशनशिप आपके लाइफ में अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आप नहीं चाहते हो तब आपको रुकना ही होगा। और अगर आप ऑलरेडी ऐसा डिसीजन अपनी लाइफ में ले चुके हो और आपको लगता है कि अब उस रिलेशनशिप में आप खुश नहीं हो, लेकिन उस जगह से आप निकल नहीं सकते, उसी में रहना है, तो ये हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है। ये आप पॉजिटिव एस्पेक्ट्स के थ्रू कर सकते हो। अगर आपने ये डिसीजन ऑलरेडी ले लिया है और रिलेशनशिप अगर आपका बहुत ज्यादा खराब है तो स्टिल पॉजिटिव एस्पेक्ट्स उसको चेंज कर देंगे। अगर आपको पॉजिटिव एस्पेक्ट्स लिखना नहीं आता है तो ऊपर स्क्रीन में आ रही वीडियो को देख लीजिएगा। और अगर ऐसी वाली सिचुएशन में आकर के आप फंस रहे हो और आपको डिसीजन लेना है हाँ या ना में, तो अगर पर्सन आपकी चॉइस का है तो आप उस पर्सन के साथ जा सकते हो, अगर चॉइस का नहीं है आप निकलना चाहे तो निकल सकते हो। लेकिन स्टिल अगर आप उस शादी में जाना चाहते हो तो इस तरीके से पॉजिटिव एस्पेक्ट से आप जा सकते हो। इसके लिए आप एक एफर्मेशन यूज कर सकते हो जो सबसे परफेक्ट रहेगी इस वाली सिचुएशन पे, वो है everything is always working out for me. Hindi में अगर इसको देखेंगे तो ये एफर्मेशन ऐसी होगी कि मेरे लिए सारी चीजें हमेशा काम कर रही है। तो अगर आपको जाने का होगा उस रिलेशनशिप में तो ये एफर्मेशन आपको उस रिलेशन में ले जाएगी, अगर वहां से हटाना होगा तो वहां से हटा देगी। और अगर आप हट जाते हो और आप उस वाली marriage को नहीं एक्सेप्ट कर रहे तो इस वाले डर में मत रहिएगा कि आगे आने वाले टाइम में अच्छा रिश्ता नहीं आएगा। अच्छे रिश्ते जरूर आएंगे, जिसकी आपको तलाश होती है उस इंसान को भी आपकी तलाश होती है। और जब आप थक रहे होते हो ढूंढ ढूंढ करके चीजों को, तब आप ज्यादा अपनी लाइफ में परेशान होते हो। तो आपको खुद परेशान नहीं होना है। वो चीज अगर आप देखोगे तो फैमिली वाले ऑलरेडी उस चीज में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं। आप अपनी तरफ से उस जगह पे उतना इन्वॉल्वमेंट मत लीजिए। अगर आपको लगता है कि कोई रिश्ता आपकी लाइफ में नहीं आएगा तो इस Affirmation को इस तरीके से कॉम्बिनेशन में आप यूज कीजिएगा। मैं जिसकी तलाश में हूँ वो भी मेरी तलाश में है। यूनिवर्स का टाइमिंग परफेक्ट है। यूनिवर्स अपने परफेक्ट टाइमिंग में हम दोनों को एक दूसरे के साथ मिला देगा। ये कैसे होगा, कब होगा, ये सारी चीजें मैं यूनिवर्स पे छोड़ता हूँ या छोड़ती हूँ। अब चाहे आपकी marriage में डिले हो रहा हो या marriage नहीं हो रही हो या रिश्ता आ नहीं रहा हो, हर जगह पे ये Affirmation आपके लिए वर्क करेगी, ये जो कॉम्बिनेशन वाली बताई। अब आते हैं हम दूसरे वाले टॉपिक पे, यानी इसी टॉपिक के दूसरे पार्ट पे कि आपको नेक्स्ट क्या करना है। ये सारी चीजें स्टार्टिंग के आप समझ गए। सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस मोस्टली लोगों को इन्हीं टॉपिक्स पे आती है जब मैंने स्टार्टिंग में कहा। अब दूसरा आपको ये समझना जरूरी है कि marriage जो होती है वो लाइफ का एक एस्पेक्ट होती है, एक एस्पेक्ट होती है, ओनली एस्पेक्ट नहीं होती है। इसका मतलब ये है कि marriage इंपॉर्टेंट है लेकिन marriage ही सब कुछ नहीं है। marriage के अलावा आपकी हेल्थ भी है, आपका रिलेशंस बाकी भी है, आपकी फैमिली फ्रेंड्स के साथ ओवरऑल करियर भी है अगर आप चाहते हो तो, मनी भी है। बेसिकली जैसे हम बोलते हैं हेल्थ वेल्थ रिलेशन सक्सेस। और इस तरीके से देखोगे तो हेल्थ और रिलेशन हर किसी का होता है। अब मनी और सक्सेस हो सकता है बहुत लोगों के लिए इंपॉर्टेंट ना हो, या हो सकता है कि आपकी लाइफ में आपके लिए कुछ और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो। तो इस जगह पे ये भी ध्यान देना है कि अगर आप अपना ध्यान पूरा दिन एक ही बात पे रखते हो और वो चीज आपकी लाइफ में नहीं है, उसकी कमी है, तो आप रेजिस्टेंस को फील हमेशा करोगे ही। तो सेकंड बस ये हो जाता है कि आपको अपने थॉट्स को डाइवर्सिफाई करके रखना है, जिससे आप अपनी लाइफ की बाकी चीजों पे भी ध्यान दे पाओ, इक्वली ध्यान दे पाओ। जिससे क्या होगा कि आपका फोकस शिफ्ट होगा। जो एक खालीपन महसूस होता है, जो एक लोनलीनेस फीलिंग होती है हमारे अंदर जब कोई पर्सन आपके साथ नहीं होता है रिलेशन में, और जब तक वो लोनलीनेस की फीलिंग आपके अंदर एग्जिस्ट करती है आप Manifest नहीं कर सकते उस डिजायर को। तो बाकी जगहों पे जब आपका फोकस जाएगा तो न्यू डायरेक्शंस में एक न्यू वे में आपकी थिंकिंग स्टार्ट होगी। जब वो स्टार्ट होगी आपका ध्यान आपकी लाइफ की लोनलीनेस से निकलने लगेगा। जब उस अकेलेपन से आपका ध्यान निकलने लगे तो आप ऑलरेडी एक अलाइनमेंट में आना स्टार्ट हो जाओगे और आपकी लाइफ में वो रिजल्ट्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। इसके लिए आप इस वाली Affirmation को यूज कीजिएगा कि मैं हर दिन हर क्षेत्र में बेहतर और बेहतर होता जा रहा हूँ, या मैं हर दिन हर क्षेत्र में बेहतर और बेहतर होती जा रही हूँ। ये आपके लाइफ के बाकी एस्पेक्ट्स में भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और अगर आपको लगता है कि आपका यूनिवर्स के साथ उतना कनेक्शन स्ट्रांग नहीं है तो ये एक तरीके से इंपॉर्टेंट भी है ओवरऑल अलाइनमेंट के लिए। ये तीन Affirmations आप कॉम्बिनेशन में यूज कीजिएगा। यूनिवर्स हमेशा मेरे साथ है, यूनिवर्स हमेशा मेरी मदद कर रहा है, यूनिवर्स हमेशा मुझे राह दिखा रहा है। और इस video में मैंने जितने भी Affirmations आपको बोले हैं सभी आप एक पेपर पे नोट कर लीजिएगा या फिर अपने फोन के नोट पैड पे आप इसको रख लीजिएगा और फिर इसको डेली रीड करना है। और धीरे धीरे आप देखोगे कि जो रिश्ते आपके रुके हुए हैं, यानी आप किसी जगह पे चाहते हो कि वो रिलेशनशिप आ जाए, यानी वो वाली मैरिज में हाँ हो जाए जहाँ हो नहीं रही है, तो वो भी हो जाएगी। अगर आप कोई कैंसिल कराना चाहते हो, यानी आप उस जगह से निकलना चाहते हो, तो उस जगह से आप निकल भी जाओगे। आप एक न्यू तरह का पर्सन को Manifest करना चाहते हो तो आप उस तरह के पर्सन को Manifest भी कर पाओगे। और स्टिल अगर आपको लगता हो कि आपकी लाइफ की कुछ ऐसी पर्सनल चीजें हैं जो आप इजीली नहीं शेयर कर पा रहे या नहीं समझ पा रहे, तो उसके लिए आप मुझसे पर्सनल सेशन ले सकते हो। मैं आपकी पर्सनल प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग आपको पर्सनली गाइड कर दूंगा। तो पर्सनल सेशन लेने के लिए आप मेरे मैनेजर अमृत को कॉन्टैक्ट कीजिएगा उनके व्हाट्सएप नंबर पे, उनका व्हाट्सएप नंबर मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। तो अब आते हैं टॉपिक पे वापस। इस जगह पे और ये भी चीजें इंपॉर्टेंट है कि जब आप Manifest कर रहे हो, यानी marriage मैनिफेस्टेशन पे अगर आप फोकस कर रहे हो, तो थोड़ा रील्स से आप दूर रहिए, जैसे शॉर्ट्स वीडियो होती है Instagram की, क्योंकि खामखा आपको कुछ वैसी रील्स दिखेंगी, आपका माइंड ट्रिगर हो जाएगा और ट्रिगर होने की वजह से आप रेजिस्ट करने लगोगे। आप चाहो तो इन Affirmations को अपने ऑडियो में भी रिकॉर्ड करके आप अपने लिए रख सकते हो और उसी को सुन सकते हो, या ओवरऑल आप मेरी बाकी वीडियोस को कंटिन्यूअस बेसिस पे सुन सकते हो। इससे होगा ये कि आपका ध्यान पॉजिटिविटी की तरफ ज्यादा रहेगा। और सिर्फ मेरी ही नहीं, मेरे अलावा भी आप दूसरों की भी वीडियोस देख सकते हो, लेकिन जस्ट ध्यान ये रखिएगा कि आपकी डिजायर से अगेंस्ट कोई ना हो, और ये आपकी पॉजिटिविटी को काफी पुश करता रहेगा। और देखते ही देखते आप इस चीज को Manifest भी कर लोगे। और जब भी आप Manifest करो तो आप इस video के कमेंट बॉक्स में आकर मुझे जरूर बताइएगा कि आपने उस चीज को Manifest कर लिया, यानी आपने उस पर्सन को Manifest कर लिया। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अपने लिए डिफाइन होना चाहिए कि हमारा पार्टनर सामने वाला कैसा होना चाहिए। और अगर आपने वो चीज़ डिफाइन नहीं की है तो इस वजह से भी कई बार रेजिस्टेंस आती है। तो अगर आप डिफाइन करना चाहते हो अपने पार्टनर के कैरेक्टरिस्टिक्स को, किस तरह की पर्सनैलिटी होना चाहिए, तो आपकी स्क्रीन में आ रही इस video को जरूर देख लीजिएगा। इसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी कि कैसे आप उसको डिफाइन कर सकते हो।